हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल अब पढ़ेगा इंडिया में। आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे जो हम लोगों ने बिहार दरोगा मुख्य परीक्षा 2022 के लिए Vidyasagar Publication का Gyan Bindu GS academy के द्वारा जो पब्लिश की गई बुक है, उस बुक से हम लोग देख रहे हैं Practice Set. और आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे Practice Set नंबर 9। इसमें टोटल 10 Practice Set जो है वो जीएस का दिया गया है। एक Practice Set जो होगा वो अब लास्ट Practice Set आएगा, इसके बाद जो 10वां Practice Set होगा। इससे पहले के 8 Practice Set जो है वो ऑलरेडी अपलोडेड है, अगर आप नहीं देखें तो जाकर प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। इसका अगर आप लोगों को pdf चाहिए तो pdf के लिए वीडियो के दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक से जाकर टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर टेलीग्राम में जाकर सर्च कर सकते हैं या पढ़ेगा इंडिया, वहाँ जो ग्रुप आएगा उसको ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ इसका pdf जो है वो प्रोवाइड करवा दिया गया है। तो चलिए अब बढ़ते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो यह कह रहा है कि भारतीय साहित्यों में महाकाव्यों की संज्ञा जो है वो किन ग्रंथों के दी गई है। देखिए, वैदिक साहित्य के बाद भारतीय साहित्य में महाकाव्यों का समय आ जाता है, जिसमें कि रामायण और महाभारत जो है वो मुख्य रूप से शामिल था। रामायण की रचना जो है वो महर्षि वाल्मीकि के द्वारा और महाभारत की रचना जो है वो महर्षि वेदव्यास के द्वारा की गई थी। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, रामायण और महाभारत। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेकंड कह रहा है ब्राह्मणों को भूमि दान देने की परंपरा की शुरुआत जो है वो किन शासकों के द्वारा जो है वो किया गया था। तो ब्राह्मणों को भूमि दान देने की परंपरा जो है वो सब, सब, सबसे पहले सातवाहनों वंश के द्वारा शुरू किया गया था। हालांकि उन्होंने बौद्ध भिक्षुओं को भी भूमि दान दिया था। और सातवाहन वंश की अगर बात करते हैं तो इसकी स्थापना जो है वो सिमुक के द्वारा की गई थी और इसकी राजधानी जो है वो महाराष्ट्र के प्रतिष्ठान में थी। और भड़ौच जो था वो सातवाहन काल का प्रमुख बंदरगाह था और सातवाहनों ने सीसे जो ग्लास होता है उसके सिक्कों का भी प्रचलन किया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, आन सातवाहन शासक। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 3 और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number B. Next question है क्वेश्चन नंबर 4 कह रहा है कि नर्मदा नदी के तट पर हर्षवर्धन को किस शासक ने पराजित किया था। तो नर्मदा नदी के तट पर पुलकेशिन द्वितीय के द्वारा जो था वो हर्षवर्धन को नर्मदा नदी के तट पर पराजित किया था और परमेश्वर की उपाधि जो है वो धारण किया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, पुलकेशिन द्वितीय के द्वारा। याद रखिएगा पुलकेशिन द्वितीय का संबंध जो है वो वातापी के चालुक्य राजवंश से था। पुलकेशिन द्वितीय ने दक्षिण पथेश्वर की भी उपाधि धारण किया था। पुलकेशिन द्वितीय की उपलब्धियों की जो जानकारी है वो उसके ऐहोल अभिलेख से मिलती है, जिसकी जिसकी रचना जो है वो रवि कृति के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 5 कह रहा है हरिकेली नामक संस्कृत नाटक की रचना जो है वो किसने किया था। तो चौहान शासक जो था वो बीसल देव, जिसको कि विग्रह राज्य चतुर्थ कहा जाता था, उसने ही हरिकेली नामक संस्कृत नाटक की रचना किया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number A. Next question है क्वेश्चन नंबर 6 और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number B. Next question है क्वेश्चन नंबर 7 कह रहा है दिल्ली सल्तनत के प्रशासन के संदर्भ में किसका मिलान जो है वो गलत है, यह आपसे पूछ रहा है। कह रहा है आरिजे मुमलिक सैन्य विभाग का प्रधान, ये बिल्कुल सही है। बरीदे मुमालिक गुप्तचर विभाग का प्रधान, ये भी सही है।
सदर सुदूर सुल्तान के अंगरक्षकों का प्रमुख ये गलत है, क्योंकि सदर सुदूर जो होता है वो था वो धार्मिक विभाग का प्रधान होता था, न कि सुल्तानको के अंगरक्षकों का प्रमुख। सुल्तानको के सुल्तान के अंगरक्षकों का प्रमुख जो होता था वो सर ए जानदार के नाम से जाना जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी बारह माह। नेक्स्ट है कि मारवाड़ के राजा अजीत सिंह को महाराजा की उपाधि जो है वो किस मुगल बादशाह ने दिया था? तो यह किसने दिया था? जहांदार शाह ने दिया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number B Jahandar Shah. Jahandar Shah जो था वो आमेर के राजा सवाई जय सिंह को मालवा का सूबेदार नियुक्त किया था तथा मिर्जा की उपाधि दी थी। साथ ही मारवाड़ के राजा अजीत सिंह को गुजरात की सूबेदारी और महाराजा की उपाधि जो है वो प्रदान किया था। जहांदार शाह को लोग लंपट और मूर्ख भी कहते थे। फिर सत्रह सौ तेरह में जहांदार शाह का भतीजा फर्रुखसियार जो है वो सैयद बंधुओं के सहयोग से उसे परास्त करके सिंहासन पर बैठता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, कह रहा है कि बुरहान उल मुल्क के नाम से किसे जाना जाता है? तो देखिए बुरहान उल मुल्क से के नाम से जाना जाता है सादत खां को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number C Saadat Khan. स्वतंत्र अवध राज की स्थापना भी जो है वो सादत खां के द्वारा ही किया गया था। वहीं अगर और ऑप्शंस की बात करते हैं तो चिनखिलीज खान से याद रखिएगा, स्वतंत्र हैदराबाद की स्थापना चिनखिलीज खान के द्वारा किया गया था और चिनखिलीज खान को ही निजाम उल मुल्क आसफ जाह के नाम से जाना जाता है। वहीं सदातुल्ला खां की अगर बात करते हैं तो इसने स्वतंत्र कर्नाटक राज्य की स्थापना की थी और अरकौट को इसकी राजधानी बनाया था। वीर दाऊद की बात करते हैं तो वीर दाऊद और उसका पुत्र जो था मोहम्मद खां, उसने रुहेलखंड राज की स्थापना जो है वो किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, कह रहा है द्वितीय कर्नाटक युद्ध जो है वो किस संधि के तहत समाप्त हुई थी? देखिए द्वितीय कर्नाटक युद्ध की अगर बात करते हैं तो वो हुआ था सत्रह सौ उनचास से लेकर सत्रह सौ चौवन तक, और इस युद्ध का कारण जो था वो कर्नाटक तथा हैदराबाद में सत्ता प्राप्ति हेतु जो चल रहा संघर्ष था वह था, और यह युद्ध जो है वो पांडिचेरी के तहत संधि के तहत जो है वो समाप्त हुई थी। अगर प्रथम कर्नाटक युद्ध की बात करते हैं तो ये सत्रह सौ छियालीस से सत्रह सौ अड़तालीस और ये एक सलाह सैपल की संधि से समाप्त हुआ था। और अगर तृतीय कर्नाटक युद्ध की बात करते हैं तो सत्रह सौ अंठावन से सत्रह सौ तिरसठ और इस संघर्ष का अंत जो है वो सत्रह सौ तिरसठ में पेरी समझौते के साथ हुआ था। क्लियर है? यहाँ आपसे द्वितीय का पूछ रहा है तो आपका सही आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए पांडिचेरी की संधि के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, और इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, कह रहा है दसवंत, मिसिकिन, बसाबन, मनोहर जैसे चित्रकार जो है वो किसके दरबार में रहते थे? तो ये सब अकबर के दरबार के प्रसिद्ध चित्रकार हुआ करते थे। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number B Akbar. Next question है कि उन्नीस सौ तिरपन में तीन सदस्यीय राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन किया गया था, निम्नलिखित में से कौन इसके सदस्य नहीं थे यह पूछ रहा है। फजल अली थे, हृदयनाथ कुंजरू थे, के एम पनिकर थे, पटाभी सीतारामैया नहीं थे। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number D Pattabhi Sitaramayya जो है वो इसके सदस्य नहीं थे। देखिए बात है ये उन्नीस सौ तिरपन की, जब तीन सदस्यीय राज्य पुनर्गठन का आयोग जो है वो फजल अली की अध्यक्षता में किया गया था और फिर इसी के अनुशंसा के आधार पर एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को चौदह राज्य और छः केंद्र शासित प्रदेशों का गठन किया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15 और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number B one by four. Next है क्वेश्चन नंबर 16, कह रहा है कि संसद जो है वो किस अनुच्छेद के तहत नए राज्य का निर्माण वर्तमान राज्यों के क्षेत्रों, सीमाओं या नामों में परिवर्तन करती है? तो यह करती है अनुच्छेद 3 के तहत। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद 3 के अधीन ही संसद को नए राज्य का निर्माण करने, वर्तमान राज्य के क्षेत्रों, सीमाओं या नामों के परिवर्तन करने की शक्ति जो है वो प्राप्त है। लेकिन ध्यान रहे, इस प्रयोजन हेतु राष्ट्रपति के सिफारिश के बिना संसद के किसी भी सदन में कोई भी विधेयक पेश जो है वो नहीं किया जा सकता है। संविधान के भाग एक में अनुच्छेद एक से चार तक संघ और उसके राज्य क्षेत्र के बारे में वर्णन जो है वो किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अभी तक कुल कितने राष्ट्रपतियों को भारत रत्न दिया जा चुका है? तो अभी तक पांच राष्ट्रपतियों को, एस राधाकृष्णन, राजेंद्र प्रसाद, जाकिर हुसैन, एपीजे अब्दुल कलाम और प्रणब मुखर्जी को भारत रत्न जो है वो दिया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए पाँच। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एटीन, कह रहा है उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में कौन भाग ले सकता है? संसद के सभी निर्वाचित सदस्य, संसद के दोनों सदनों के राज्य व विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य, संसद के निर्वाचित एवं मनोनीत सदस्य। तो ये सही है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, संसद के निर्वाचित एवं मनोनीत सदस्य। देखिए, उपराष्ट्रपति के निर्वाचन के लिए निर्वाचक मंडल का प्रावधान जो है वो भारतीय संविधान के अनुच्छेद छियासठ में किया गया है और उपराष्ट्रपति का जो निर्वाचन है वो संसद के दोनों सदनों के सभी सदस्यों से मिलकर बनने वाले निर्वाचक गण के सदस्यों के द्वारा अनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति के अनुसार एकल संक्रमणीय मत पद्धति के द्वारा होता है। उपराष्ट्रपति पद की योग्यता होती है कि वो भारत का नागरिक होना चाहिए, 35 वर्ष की आयु पूरा कर चुका हो, राज्यसभा का सदस्य निर्वाचित होने के योग्य हो और निर्वाचन के समय किसी भी प्रकार के लाभ के पद पर नहीं हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19 और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number B under root six. Next question है क्वेश्चन नंबर 20, कह रहा है कि राष्ट्रपति जो है वो किस अनुच्छेद के तहत अध्यादेश जारी कर सकता है? तो राष्ट्रपति जो है वो अनुच्छेद 123 के तहत अध्यादेश जारी करता है और अध्यादेश जो है वो संसद की बैठक होने पर दोनों सदनों के समक्ष प्रस्तुत किया जाता है और यदि संसद के दोनों सदन जो है वो अध्यादेश को पारित कर देते हैं तो अध्यादेश जो है वो कानून का रूप ले लेता है। यदि संसद के द्वारा इस पर कार्रवाई नहीं की जाती है तो संसद की बैठक के छह सप्ताह के बाद यह अध्यादेश जो है वो समाप्त हो जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए अनुच्छेद 123। नेक्स्ट है कि प्रोटेम स्पीकर की नियुक्ति कौन करता है? तो प्रोटेम स्पीकर की नियुक्ति जो है वो राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, जो कि सामान्यतः लोकसभा का सबसे वरिष्ठ सदस्य होता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी राष्ट्रपति। प्रोटेम स्पीकर जो होता है वो लोकसभा अध्यक्ष के चुनाव में सदन की मदद करता है और नवनिर्वाचित सदस्यों का शपथ ग्रहण करवाता है और उसके बाद फिर प्रोटेम स्पीकर का पद जो है वो स्वतः समाप्त हो जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22, नगरपालिका को बारह अनुसूची में, बारहवीं अनुसूची में कितने विषयों की सूची जो है वो दी गई है? तो नगरपालिका आप लोग को याद होगा चौहत्तरवां संविधान संशोधन, जिसके द्वारा संविधान के भाग में भाग में नौ क जोड़ा गया था, जिसका शीर्षक है नगरपालिका, और इसमें अनुच्छेद 243 पी से लेकर अनुच्छेद 243 जेड जी तक शामिल है। और इसके अलावा इसी संशोधन के द्वारा संविधान में बारहवीं अनुसूची भी जोड़ी गई थी, जिसमें नगरपालिका के लिए निर्दिष्ट 18 विषयों की सूची जो है वो दी गई है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी 18। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23। क्वेश्चन नंबर 23 का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सी भूकंपीय तरंग की सर्वाधिक चाल है? तो देखिए पी तरंगों को प्राथमिक तरंग कहा जाता है और इसकी चाल जो है वो सर्वाधिक होती है। यह तरंग जो है वो ठोस, तरल एवं गैस तीनों माध्यम में गमन करता है। पी तरंग की जो प्राकृतिक है वो अनुदैर्ध्य तरंग की जैसी होती है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, पी तरंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि किसका मिलान जो है वो गलत है, यह आपसे पूछ रहा है। जाग्रोस श्रेणी ईरान, ये बिल्कुल सही है। सियरा नेवदा स्पेन, ये गलत है। सियरा नेवदा पर्वत का विस्तार जो है वो यूएसए में है, ना कि स्पेन में है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी। वहीं अगर बात करते हैं और ऑप्शन की, तियन शान दक्षिण एवं मध्य एशिया, ये बिल्कुल सही है। और फिर कह रहा है माउंट किलिमंजारो तंजानिया, ये भी बिल्कुल सही है, ये अफ्रीका की सबसे ऊंची चोटी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26 और इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, 8 दिनों में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 27, कह रहा है केंद्र शासित प्रदेश पुडुचेरी का फैलाव जो है वो किन राज्यों में नहीं है, यह पूछ रहा है। देखिए पुडुचेरी का फैलाव भारत के तीन राज्यों में है, वो तीन राज्य है कौन कौन? तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और केरल। यहाँ पूछ रहा किसमें नहीं है, तो कर्नाटक में नहीं है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, कर्नाटक में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत पाकिस्तान के मध्य सिंधु समझौता के अंतर्गत किन नदियों का 80% जल का उपयोग जो है वो पाकिस्तान करता है। देखिए 1960 की बात है जब भारत पाकिस्तान के सिंधु नदी समझौते के अंतर्गत तीन पूर्वी नदियां जो है वो ब्यास, रावी और सतलज, इसके 80% जल का उपयोग जो है वो भारत करेगा, जबकि सिंधु, चेनाब और झेलम के 80% जल का उपयोग जो है वो पाकिस्तान करेगा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number B. Next question है क्वेश्चन नंबर 29 और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, 14 घंटे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 30, कह रहा है कि किसका मिलान गलत है। हुंडरू जलप्रपात स्वर्ण रेखा नदी, ये बिल्कुल सही है। हुंडरू जलप्रपात जो है वो स्वर्ण रेखा नदी पर झारखंड में है, ये बिल्कुल सही है। फिर कह रहा है गोकक जलप्रपात घाट प्रभा नदी कर्नाटक में है, ये भी बिल्कुल सही है। धुआंधार जलप्रपात नर्मदा नदी, ये जबलपुर एमपी में है, ये भी बिल्कुल सही है। पुनासा जलप्रपात मांडवी नदी, ये गलत है क्योंकि पुनासा जलप्रपात जो है वो नर्मदा नदी पर मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number D. Next question है क्वेश्चन नंबर 31 और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number A, seven three by five second.
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है वो सही है, यह पूछ रहा है आपसे। भारत का पहला उर्वरक कारखाना उन्नीस सौ छह में रानीपेट तमिलनाडु में लगाया गया था, ये बिल्कुल सही है। उन्नीस सौ इक्यावन में सिंदरी झारखंड में सार्वजनिक क्षेत्र का प्रथम उर्वरक कारखाना जो है वो स्थापित किया गया था, तो ये भी बिल्कुल सही है। तो यहाँ एक और दो दोनों सही हैं, तो इसलिए इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यहाँ एक और दो दोनों सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, किस वर्ष महात्मा गांधी के चित्र वाले पाँच सौ रुपये के नोट जो है वो जारी किए गए थे? तो उन्नीस सौ सतासी में पहली बार महात्मा गांधी के चित्र वाले पाँच सौ रुपये के नोट जारी किए गए थे। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ सतासी। ध्यान रखिएगा, स्वतंत्रता के पहले पत्र मुद्रा पर जॉर्ज पंचम और जॉर्ज षष्ठम के चित्र अंकित थे और फिर उन्नीस सौ सैंतालीस में पद्म मुद्रा पर अशोक स्तंभ के सिंहों के चित्र जो है वो अंकित किए गए थे। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि आरबीआई के द्वारा जो निर्गत नोट है उस पर कितने भाषाओं में लिखा होता है, तो उस पर सत्रह भाषाओं में लिखा होता है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, सेबी की स्थापना कब की गई थी? सेबी यानी कि security and exchange board of India, जो कि उन्नीस सौ अट्ठासी में शेयर बाजार की गतिविधियों को नियंत्रित करने के लिए एक गैर वैधानिक संस्था के रूप में सेबी की स्थापना किया गया था। फिर सेबी को सेबी एक्ट उन्नीस सौ बानवे के द्वारा वैधानिक संस्था का दर्जा जो है वो प्रदान किया गया है। इसका मुख्यालय जो है वो मुंबई में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है कि किसका मिलान गलत है यह पूछ रहा है। राज चलैया समिति कर सुधार से संबंधित है, बिल्कुल सही है। स्वामीनाथन समिति जनसंख्या नीति से संबंधित है। नरसिंहम समिति बैंकिंग सुधार से संबंधित है। गैरोपिया समिति काले धन से संबंधित है, ये गलत है। गैरोपिया समिति का संबंध जो है वो बैंक सेवा सुधार से है, ना कि काले धन से। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number D. Next question है क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन और इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी चार हजार रुपया। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, निम्नलिखित में से किस राज्य में अनुसूचित जाति संख्या जनसंख्या जो है वो सर्वाधिक है? देखिए सर्वाधिक अनुसूचित जाति जो है वो उत्तर प्रदेश में है और न्यूनतम अनुसूचित जाति जो है वो मिजोरम में है। तो यहाँ आपसे सर्वाधिक पूछ रहा है तो आपका सही आंसर होगा वो होगा option number B Uttar Pradesh. Next question कह रहा है निम्न में से किसका मिलान जो है वो गलत है? विश्व प्रकृति दिवस तीन अक्टूबर सही है, विश्व शिक्षक दिवस पाँच अक्टूबर सही है, विश्व डाक दिवस नौ अक्टूबर सही है, विश्व खाद्य दिवस पंद्रह अक्टूबर ये गलत है, क्योंकि विश्व खाद्य दिवस जो है वो सोलह अक्टूबर को मनाया जाता है, ना कि पंद्रह अक्टूबर को। सोलह अक्टूबर को एक और डे मनाया जाता है, विश्व एलर्जी जागरूकता दिवस भी जो है वो सोलह अक्टूबर को ही मनाया जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टी, जापान का राष्ट्रीय पशु पक्षी कौन सा है? तो जापान का राष्ट्रीय पशु पक्षी जो है वो आइबिस है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी आइबिस। अच्छा, कीवी कहाँ का है? कीवी न्यूजीलैंड का राष्ट्रीय पक्षी है। रॉबिन रेड ब्रेस्ट की अगर बात करते हैं तो ये यूनाइटेड किंगडम का राष्ट्रीय पक्षी है। और गंगा गंजा ईगल की बात करते हैं तो गंजा ईगल जो है वो कनाडा का राष्ट्रीय पक्षी है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 21 और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी 700 प्रतिशत। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 42, परबदा समाचार पत्र का प्रकाशक देश है। तो परमदा, परबदा समाचार पत्र जो है वो रूस में मॉस्को में प्रकाशित होता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी मॉस्को। वहीं लंदन की अगर बात करते हैं तो लंदन से आप याद रख सकते हैं Daily Mail, the Times, Daily Mirror, ये सब लंदन में प्रकाशित होता है। पेरिस की अगर बात करते हैं तो लामंद जो है वो पेरिस से प्रकाशित होता है। और दुबई की अगर बात करते हैं तो याद रख सकते हैं खलीज टाइम्स जो है वो दुबई से प्रकाशित होता है। नेक्स्ट है कि लुफ्थांसा किस देश की विमान सेवाएं हैं? तो लुफ्थांसा जर्मनी की विमान सेवाएं का नाम है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी जर्मनी। स्पेन की अगर बात करते हैं तो स्पेन की विमान सेवा का नाम जो है वो इबेरिया है। रूस की अगर बात करते हैं तो रूस की विमान सेवा का नाम जो है वो एरोफ्लोट है और पनामा की विमान सेवा का नाम जो है वो कोपा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 44। क्वेश्चन नंबर 44 का सही आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि 12 दिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 45 और इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी 18। आगे है कि भारत का पहला मौसम उपग्रह कौन सा है? भारत का पहला मौसम उपग्रह जो है वो है मैटसेट। मैटसेट जो है वो एक भू समकालिक उपग्रह है जो कि इसरो के द्वारा निर्मित एक पहला अनन्य मौसम उपग्रह है। तो इस और फिर बाद में कल्पना चावला को श्रद्धांजलि स्वरूप देने के लिए जो इसरो जो है वो उसके द्वारा जो ये मौसम विज्ञान संबंधी जो मैटसेट उपग्रहों का नाम जो है वो कल्पना किया गया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी मैटसेट। वहीं अगर रोहिणी की बात करते हैं तो याद रखिएगा रोहिणी जो है वो इसरो के द्वारा प्रक्षेपित एक प्रायोगिक उपग्रह था। लूना 16 की अगर बात करते हैं तो प्रथम जो मानव रहित अंतरिक्ष यान है वो लूना 16 है। और अपोलो 11 की बात करते हैं तो चंद्रमा पर मानव को पहुंचाने वाला यह प्रथम अंतरिक्ष यान है। आगे है कि भारत का पहला मिसाइल कौन सा है? भारत का पहला मिसाइल पृथ्वी है और पृथ्वी जो है वो ज़मीन से ज़मीन पर मार करने वाला एक बैलिस्टिक मिसाइल है और इसका प्रथम परीक्षण जो है वो 1988 को चांदीपुर अंतरिक्ष परीक्षण केंद्र से किया गया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी पृथ्वी। वहीं अगर अग्नि की बात करते हैं तो अग्नि भी ज़मीन से ज़मीन पर मार करने वाली ही एक मिसाइल है। और अगर त्रिशूल की बात करते हैं तो त्रिशूल जो है वो कम दूरी का ज़मीन से हवा में मार करने वाला एक प्रक्षेपास्त्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 48। क्वेश्चन नंबर 48 का जो सही आंसर है वो है option number A 40 degree. Next question है क्वेश्चन नंबर 49, कह रहा है नागौरी जो है वो किस पशु की नस्ल है? तो नागौरी जो है वो गाय की नस्ल है। नागौरी जो है नागौरी है, राठी है, साहिवाल है, अमृत महल है, लाल सिंधी है, मालती है, गिर है, रेड कंधारी है, ये सब जो है वो गाय की नस्ल है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी गाय की नस्ल है। ऑलमोस्ट 43 गाय की नस्लें जो है वो भारत में पाई जाती हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 50 और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी 50 डिग्री। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 51, कह रहा है इनमें से किसे इनमें से किसे अधिक वर्षा की आवश्यकता होती है। ऑप्शन है ज्वार, मक्का, बाजरा और रबड़। तो इसमें सबसे अधिक होगी रबड़ को अधिक वर्षा की आवश्यकता है। इसे लगभग 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा की जरूरत पड़ती है और उच्च तापमान लगभग 20 डिग्री सेल्सियस से 35 डिग्री सेल्सियस की जरूरत पड़ती है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी रबड़। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि पानी का निरपेक्ष अपवर्तनांक सूचकांक कितना होता है। तो यह होता है कितना 1.33। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी 1.33। वहीं अगर हम लोग बात करते हैं 1.36 तो यह अल्कोहल का निरपेक्ष अपवर्तनांक होता है। 1.71 की अगर बात करते हैं तो ये माणिक्य का होता है और 2.4 से आप याद रख सकते हैं 2.42 जो है वो हीरा का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 53 और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 54, एकांग धनात्मक आवेश को अनंत से किसी बिंदु तक लाने में जितना कार्य करना पड़ता है उसे क्या कहा जाता है? तो उसको विभव कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, विद्युत विभव कहा जाता है। विद्युत विभव जो होता है वो एक अदिश राशि है और इसका एसआई मात्रक जो होता है वो वोल्ट होता है। अगर एक कूलम आवेश को अनंत से किसी बिंदु पर लाने से एक जूल का कार्य करना पड़े तो उस बिंदु का विभव जो होगा वो एक वोल्ट होगा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, विद्युत विभव। याद रखिएगा पृथ्वी का विभव यानी पोटेंशियल जो है वो शून्य माना जाता है। जो अनावेशित वस्तु होते हैं उसका विभव शून्य होता है, धन आवेशित वस्तु का विभव धनात्मक होता है और ऋण आवेशित वस्तु का विभव जो है वो ऋणात्मक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 55, जिस माध्यम का अपवर्तनांक अधिक होता है उस माध्यम के लिए क्रांतिक कोण का मान क्या होगा? तो जिस माध्यम का अपवर्तनांक जो है वो अधिक होता है उस माध्यम के लिए क्रांतिक कोण का मान कम होता है और जिस माध्यम का अपवर्तनांक अपेक्षाकृत कम होता है उस माध्यम के लिए क्रांतिक कोण का मान क्या होगा, अधिक होगा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, कम होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 56 और इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 57, कह रहा है कि उष्णकटिबंधीय क्षेत्र मौसम परिवर्तन अन्य क्षेत्रों की तुलना में क्या होता है? तो अन्य क्षेत्रों की तुलना में कम होता है और उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों को सौर ऊर्जा सर्वाधिक प्राप्त होती है जो कि जैव विविधता को बढ़ावा देता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, कम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 58 और इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 59, कह रहा है भारत का कौन सा सुरक्षित जैव मंडल क्षेत्र है? नीलगिरी हाँ है, सुंदरबन भी है, नंदा देवी भी है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी।
नेक्स्ट है कि अमीबीय पेचिस निम्नलिखित में से आ, किस प्रकार के रोगाणु के संक्रमण से होता है? तो यह जो है वो प्रोटोजोआ के कारण होता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, प्रोटोजोआ के कारण। यह जो है वो प्रोटोजोआ मनुष्य के आंत में प्रवेश करके कोशिका को नष्ट करने लगता है, जिससे संक्रमित व्यक्ति को पेट में दर्द तथा मल के साथ रुधिर निकलने रहता है। यही जो है वो पेचिस रोग का एक समान लक्षण है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 61, कह रहा है कि कौन सा बीमारी जो है वो बालू मक्खी के द्वारा होता है? तो काला जार जो है वो बालू मक्खी के द्वारा होता है। यह प्रोटोजोआ के द्वारा होने वाला एक रोग है और यह बीमारी जो है वो लिस्मैनिया डोनोबानी प्रोटोजोआ के कारण होता है, जिसको कि हम लोग ब्लैक फीवर भी कहते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, कालाजार। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है क्वेश्चन नंबर 62, कह रहा है निम्न में से किसमें फूल और बीज पाए जाते हैं? जिम्नोस्पर्म में पाए जाते हैं, फैनरोगैम्स में पाए जाते हैं, एंजियोस्पर्म में भी पाए जाते हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, सभी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 63 और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, 25। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 64, कह रहा है कि सभी दलहन फसलें जो है वो किस वर्ग के अंतर्गत आते हैं? तो सभी दलहन फसलें जो है वो लेगुमिनसी वर्ग के अंतर्गत आते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है कि हाइड्रा इनमें से किसके अंतर्गत आता है? तो हाइड्रा जो है वो अरीय समिति रेडिकल सिमेट्री के अंतर्गत आता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number B. Next question है क्वेश्चन नंबर 66, कह रहा है आंसू गैस का रासायनिक सूत्र क्या है? आंसू गैस की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसका रासायनिक सूत्र होता है C C L three N O two chloroacetophenone. तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। वहीं अगर हम लोग बात करते हैं एच एन ओ थ्री की, तो एच एन ओ थ्री को नाइट्रिक एसिड सोरिक अम्ल कहा जाता है। एन टू ओ को नाइट्रस ऑक्साइड यानी लाफिंग गैस कहा जाता है। H G two C L two की अगर बात करते हैं तो इसको मर्क्यूरस क्लोराइड यानी कि कैलमेल कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 67 और इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। आगे कह रहा है निम्न में से कौन सा विकल्प जो है वो गलत है? एक साइड आविष्कार है, दूसरे साइड आविष्कारक है। ट्रांसजें ट्रांसजिस्टर विलियम साल्क सही है, रेडियो मार्कोनी सही है, गन पाउडर रोजर बेकर सही है, छपाई कला अल्बर्ट टेलर ये जो है वो गलत है। छपाई कला का आविष्कार अल्बर्ट टेलर के द्वारा नहीं किया गया था बल्कि गुटेनबर्ग के द्वारा किया गया था। अल्बर्ट टेलर के द्वारा रडार का आविष्कार किया गया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number D. Question number 69 कह रहा है निम्न में से कौन सा विस्थापन अभिक्रिया, विस्थापन अभिक्रिया मतलब कि डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। देखिए डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन वो होता है कि किसी तत्व के द्वारा किसी यौगिक से दूसरे तत्व को हटाने की क्रिया को विस्थापन अभिक्रिया कहा जाता है। यहाँ अगर देखा जाए तो Zn जो है वो SO4 को विस्थापित कर देता है क्योंकि Zn जो है वो Fe की तुलना में अधिक क्रियाशील है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी, निम्न में से कौन जो है वो वॉल्टेयर की रचना है? द एज ऑफ लुइस ये भी है, essay on the custom and spirit of the nations ये भी है, treatise on toleration and philosophical dictionary ये भी है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन, कह रहा है कि तीस वर्षीय युद्ध जो है वो कब से कब तक हुआ? तो तीस वर्षीय युद्ध जो है वो सोलह सौ अठारह से लेकर सोलह सौ अड़तालीस तक चलने वाला एक धर्म युद्ध था, जो कि मुख्यतः प्रोटेस्टेंट एंड कैथोलिक के बीच हुआ था, और फिर इसकी समाप्ति जो है वो सोलह सौ अड़तालीस में वेस्टफेलिया की संधि के तहत होता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number C. Next question है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू, कह रहा है कि हड़प्पा काल में आयातित प्रमुख वस्तुओं के संदर्भ में किसका मिलान गलत है, यह आपसे पूछ रहा है। गोमेद सौराष्ट्र सही है, तांबा खेतड़ी सही है, सोना अफगानिस्तान सही है, लाजवत ईरान ये गलत है, क्योंकि लाजवत का आयात जो है वो अफगानिस्तान करता था ना कि ईरान। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number D. Next question है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री, और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर, कह रहा है निम्न में से कौन सा कथन सही है? कह रहा है कि प्रयाग स्तंभ लेख पहले कौशाम्बी में स्थित था, इस स्तंभ लेख को अकबर ने इलाहाबाद के किले में स्थापित किया, यह जो है वो बिल्कुल सही है। दिल्ली टोपरा स्तंभ लेख को मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा टोपरा से दिल्ली लाया गया, ये गलत है, क्योंकि दिल्ली टोपरा स्तंभ लेख को फिरोज शाह तुगलक के द्वारा टोपरा से दिल्ली लाया गया था, तो ये गलत है। आगे कह रहा है दिल्ली मेरठ स्तंभ लेख को फिरोज शाह तुगलक के द्वारा मेरठ से दिल्ली लाया गया, ये बिल्कुल सही है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, एक और तीन जो है वो सही है, दो जो है वो गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है निम्न में से कौन सा कथन सही है? हल्दी घाटी का युद्ध सत्रह पंद्रह सौ छिहत्तर में मेवाड़ के शासक महाराणा प्रताप तथा अकबर के सेनापति मान सिंह के मध्य हुआ था, यह जो है वो बिल्कुल सही है। हल्दी घाटी का युद्ध जो है वो पंद्रह सौ छिहत्तर में ही मेवाड़ के शासक महाराणा प्रताप और अकबर के सेनापति मान सिंह के बीच हुआ था, जिसमें महाराणा प्रताप की हार हुई थी, तो यह तो सही है। आगे कह रहा सोलह सौ एक में अकबर ने दक्षिण में खानदेश पर हमला कर असीरगढ़ के किले को छीन लिया, यह अकबर का अंतिम सैन्य अभियान था, यह भी बिल्कुल सही है। तो यहाँ पहला और दूसरा दोनों सही है, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। आगे है कि अकाल तख्त ईश्वर का सिंहासन की स्थापना जो है वो किस सिख गुरु के द्वारा करवाया गया था? तो यह करवाया गया था गुरु हरगोबिंद के द्वारा, जो कि सिखों को लड़ाकू समुदाय के रूप में भी घोषित किए थे। सिखों के छठे गुरु थे जो कि दोनों साइड तलवार बांधते थे। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, गुरु हरगोबिंद। वहीं अगर हम लोग बात करते हैं गुरु हरराय की, तो यह जो है वो सिखों के सातवें गुरु थे, याद रखिएगा। गुरु अर्जुन देव की बात करते हैं तो यह पंद्रह सौ इक्यासी से लेकर सोलह सौ छह तक सिखों के पांचवें गुरु थे। इन्होंने ही आदि ग्रंथ का संकलन किया था। इसने इन्होंने ही अमृतसर जलाशय के बीच हरमिंदर साहब स्वर्ण मंदिर का निर्माण भी करवाया था। फिर मुगल राजकुमार खुसरो की सहायता करने के कारण जहांगीर जो है वो इन्हें मृत्युदंड दे दिया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 77, कह रहा है किसका मिलान गलत है। एक साइड पत्र पत्रिकाएं हैं, दूसरे साइड संपादक हैं। कह रहा है कि इंडियन अनरेस्ट वैलेंटाइन सिरोल सही है, war of Indian independence Veer Savarkar सही है, कांग्रेस का इतिहास पटाभी सीतारमैया सही है, इंडिया डिवाइडेड वल्लभ भाई पटेल ये गलत है। इंडिया डिवाइडेड जो है वो उस पुस्तक के लेखक डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हैं, ना कि वल्लभ भाई पटेल। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number D. Next question है क्वेश्चन नंबर 78 और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी उत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 79, कह रहा है कि मोपला विद्रोह के संदर्भ में कौन सा कथन सही है, यह आपको बताना है। कह रहा है यह विद्रोह 1921 में मालाबार तट के क्षेत्र में हुआ था, यह बिल्कुल सही है। मोपला मालाबार के मुस्लिम किसान थे, ये भी बिल्कुल सही है। मोपला जो है वो मालाबार के मुस्लिम किसान थे। महात्मा गांधी, अबुल कलाम आज़ाद, शौकत अली ने ही इस आंदोलन का समर्थन किया था। यह विद्रोह जो था वो मुख्य रूप से भूस्वामियों के अत्याचार के विरुद्ध था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 80, कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद जो है वो केवल नागरिकों को प्राप्त है, मतलब भारतीय नागरिकों को प्राप्त है, तो वो है अनुच्छेद 15, 16, 19, 29 और 30। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number D. Next question है क्वेश्चन नंबर 82, कह रहा है कि किस संविधान संशोधन के द्वारा साधारण चुनाव में मतदान की आयु को 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दिया गया है। तो यह किया गया था इकसठवां संविधान संशोधन अधिनियम 1989 के द्वारा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। वहीं अगर हम लोग बात करते हैं पैंसठवां संविधान संशोधन अधिनियम 1990 के, तो इसके तहत अनुच्छेद 338 का संशोधन करके अनुसूचित जाति तथा जनजाति आयोग का गठन किया गया। 69वां संविधान संशोधन अधिनियम 1991 की बात करते हैं तो इसके तहत दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र बनाया गया और दिल्ली के लिए विधानसभा और मंत्रिपरिषद का उपबंध किया गया। सत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे की बात करते हैं तो इसके तहत दिल्ली और पुडुचेरी संघ राज्य क्षेत्रों की विधानसभाओं के सदस्यों को राष्ट्रपति के लिए निर्वाचक मंडल में सम्मिलित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 83, निम्नलिखित में से पृथ्वी की किस स्थिति के कारण ऋतु परिवर्तन की घटना होती है? पृथ्वी की वार्षिक गति या परिक्रमण हाँ होती है। पृथ्वी का अपने अक्ष पर झुकाव ये भी होता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, ए और बी दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है 84, कह रहा है निम्न में से कौन सा कथन सही है? वायुमंडल में ऊष्मा का स्थानांतरण तीन विधियों यथा विकिरण, चालन एवं संवहन की प्रक्रिया के द्वारा होता है, ये बिल्कुल सही है। किसी भी सतह को प्राप्त होने वाले सूर्य ताप की मात्रा एवं उसी सतह से परिवर्तित किए जाने वाले सूर्य ताप की मात्रा के बीच का अनुपात जो है वो लिबिडो कहलाता है, ये भी बिल्कुल सही है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यहाँ एक और दो जो है वो दोनों सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 85, विक्टोरिया झील की सीमा जो है वो किस देश से नहीं लगती है? देखिए विक्टोरिया झील से ही नील नदी निकलती है और इसकी सीमा जो है वो इथोपिया की सीमा से नहीं लगेगी। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number D, Ethiopia. Next question कह रहा है निम्नलिखित पहाड़ियों को उत्तर से दक्षिण के क्रम में व्यवस्थित कीजिए। पालनी पहाड़ियाँ, कार्डम इलायची की पहाड़ियाँ, नीलगिरी पहाड़ियाँ और अन्नामलाई पहाड़ियाँ। करना कहाँ से कहाँ है? उत्तर से दक्षिण करना है। उत्तर से दक्षिण करना है तो सबसे पहले आएगा नीलगिरी की पहाड़ियाँ, फिर आएगा पालनी पहाड़ियाँ, फिर आएगा अन्नामलाई पहाड़ियाँ और फिर आएगा कार्डम पहाड़ियाँ। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी।
नेक्स्ट है 87, राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या दो कहाँ से कहाँ तक है? देखिए राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या एक जो है वो इलाहाबाद से हल्दिया, दो जो है वो सदिया से धुबरी, तीन जो है वो कोल्लम से कोट्टापुरम, चार जो है वो काकीनाड से मरकानम, पाँच जो है वो तलचर से घमरा और छः जो है वो लखीपुर से भंगा। यहाँ आपसे पूछ रहा है कौन, दो कहाँ है, तो दो जो है वो सदिया से धुबरी तक है आठ सौ इक्यानवे किलोमीटर। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 88, जारवा जनजाति जो है वो कहाँ पाई जाती है? तो जारवा जनजाति की अगर हम लोग बात करते हैं तो यह मध्य एवं दक्षिणी अंडमान में पाई जाती है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। वहीं लघु अंडमान की बात करते हैं तो याद रखिएगा ओंग जनजाति पाया जाता है। ग्रेट निकोबार की अगर बात करते हैं तो ग्रेट निकोबार में सोमपेन और निकोबारी पाया जाता है। और सेंटिनल द्वीप में अगर बात करते हैं तो इस पर सेंटलीज जनजाति जो है वो पाई जाती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 89, निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है वो गलत है? एक साइड लेखक है, दूसरे साइड पुस्तक है। B M Kaul untold story सही है, शरद चंद्र चट्टोपाध्याय देवदास सही है, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला नेचर क्योर ये गलत है, क्योंकि नेचर क्योर जो है वो मोरारजी देसाई की लिखी गई पुस्तक है, ना कि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 90, भारत का प्रथम विरासत स्थल कौन सा है जिसे यूनेस्को सूची में शामिल किया गया है? यह है आगरा का किला, जिसको कि उन्नीस सौ तिरासी में शामिल किया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, आगरा का किला। अगर सांची के स्तूप की बात करते हैं तो इसको 1989 में शामिल किया गया है। कुतुब मीनार की बात करते हैं तो उन्नीस सौ तिरानवे में शामिल किया गया है और लाल किला को 2007 में शामिल किया गया है। नेक्स्ट है कि स्वीपर शब्दावली किस खेल से संबंधित है? तो full back, half back, centre, penalty, handball, sweeper, hand trick, tie breaker, kick, referee, ये सब जो शब्द है वो फुटबॉल से संबंधित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, फुटबॉल से। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 92, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प गलत है? एक साइड खिलाड़ी है, दूसरी साइड खेल है। लवलीना बोरगोहेन मुक्केबाजी सही है, अवनी लखेरा शूटिंग सही है, मनीष नरवाल बैडमिंटन गलत है। मनीष नरवाल जो है वो शूटिंग से संबंधित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number C. Next question है क्वेश्चन नंबर 93 और इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number A. Next question है क्वेश्चन नंबर 94 और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number D. Next question है क्वेश्चन नंबर 95, इनमें से कौन सा विद्युत का चालक है? चालक किसको कहते हैं? जिस पदार्थ से होकर विद्युत जो है वो सुगमतापूर्वक गमन कर सकता है उसी को तो चालक कहते हैं। और चालक पदार्थ में मुक्त इलेक्ट्रॉन जो होता है वो पाया जाता है, जैसे कि तांबा, चांदी, ग्रेफाइट, ये सब जो है वो विद्युत का चालक है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number D, graphite. Next question है क्वेश्चन नंबर 96, वायुतक किन पौधे में पाया जाता है? तो वायुतक जो है वो हाइड्रोफाइट्स पौधे में पाया जाता है, जो कि जलीय पौधे को तैरने में मदद करता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number B, hydrophytes. Next question है क्वेश्चन नंबर 97, इनमें से कौन जो है वो शरीर के ताप को बनाए रखता है? तो वसा जो है वो शरीर के ताप को बनाए रखता है। वसा जो है वो संयोजी ऊतक वसा कोशिका से बनी होती है और इन कोशिका में वसा जो है वो छोटी छोटी बूंद के रूप में भरी होती है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, वसा।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि धान का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो धान का वैज्ञानिक नाम जो है वो ओरेजा सटीवा है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number D. Next question कह रहा है कि निम्न में से किसमें सहसंयोजक बंधन जो है वो नहीं है? तो NH4Cl में सहसंयोजक बंधन कोवैलेंट बॉन्ड नहीं है, बल्कि इसमें उप सहसंयोजक बंधन यानी कोऑर्डिनेट बॉन्ड है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number C NH4Cl। Next है कि वर्ग में ऊपर से नीचे आने पर तत्वों की संयोजकता क्या होती है? तो वर्ग में ऊपर से नीचे आते हैं तो तत्वों की संयोजकता जो है वो सामान्य रहती है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। याद रखिएगा, वर्ग में ऊपर से नीचे आइएगा तो परमाणु का आकार बढ़ते जाता है। आवर्त सारणी में वर्ग में ऊपर से नीचे आने पर आयनन ऊर्जा का मान घटता है और विद्युत धनात्मक गुण जो है वो बढ़ते जाता है। वर्ग में ऊपर से नीचे आने पर तत्वों का धातुई गुण बढ़ते जाता है। वर्ग में ऊपर से नीचे आने पर तत्वों की विद्युत ऋणात्मकता जो है वो घटती जाती है। वर्ग में ऊपर से नीचे आने पर सभी तत्व का बाह्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जो है वो सामान्य होता है, यानी कि एक वर्ग में उपस्थित सभी परमाणु में संयोजित इलेक्ट्रॉन जो होंगे वो सामान्य होंगे। तो यह था हमारा आज का वीडियो। आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ इस वीडियो से कुछ सीखने के लिए मिला तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। वीडियो पसंद आ रहा है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। अभी तक आप इस चैनल पर नए हैं या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा लीजिए ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन जो है वो आपको मिलते रहें। इसके बाद एक लास्ट सेट और आएगा इस बुक का, वो होगा सेट नंबर टेन, जो कि इस बुक का लास्ट सेट होगा। इसका अगर आप लोगों को pdf चाहिए तो pdf के लिए वीडियो के दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक से जाकर टेलीग्राम या WhatsApp Group join कर सकते हैं, वहाँ इसका pdf जो है वो प्रोवाइड करवा दिया गया है। Thanks for watching.